हमार साथ करगिल में जो हंगर स्ट्राइक चल रहा है और हंगर स्ट्राइक स्पोर्ट से जॉइन कर चुके हैं सज्जाद करगिली जो के करगिल डेमोकेटिक अलाइन्स के कोर कमीटी में से आते हैं हमार से जॉइन कर ने के लिए बहुत बहुत शुकुरिया सज्जाद जी क् आज जाव लोगों ने हंगर स्ट्राइक किया है और लह में भी हंगर स्ट्राइक जा रही है। लेखिन भारति जनता पार्टि लगातारे इल्जाम लगा रहे हैं कि जो प्लेटफॉर्मस आप लोगों हंगर स्ट्राइक का बनाया है वो leur-तिकल Gain के लिए कुछ लोग तो आप जहां वेक्यूम रखेंगे जगागा खाली होगी तो आएगा इसा नहीं है कि भी जब आए तो कांगरस वाले नहीं आएगे आम आदमी वाले नहीं दूसरे एबीसी जो भी पार्टी जो भी पार्टी जो नहीं आएंगे इसा तो नहीं हो सकता है। मैं उमीद करूंगा कि बीजेपी वाले दूर बेट के तंज और तंकीद करने के बजाए वो इसका हिस्सा बनेंगे और लदाक की आवाम को मिलकर उठाएंगे। मैं यह चाहता हूँ उन से क्यों करें। क्योंकि सिख शिडूल ट्राइबल लोगों के लिए बनाया हुआ आर्टिकल 242 में जो सिख शिडूल का प्रोविजन है वो ट्राइबल के लिए हैं हमारी मौर दें 90% पॉपलेशन ट्राइबल है और ट्राइबल स्टेटस मिलने के बाद सिख शिडूल के अंदर जो सेंटर कि बहुत सारे ऐसे प्रोविजन से जो लदाख में लोगों को लदाख में इंपिल्मिन भी नहीं वग़े और यहां लोग जो है वो लेजिसलेशन कर सकते हैं बहुत सारे कवानें जो हमारे एडिरि सीसे एडिसी को इंपाउर किया जाएगा तो यह तो फाइदा है लदाख को नादेने का क्या वज़ा है वैसे भी आपको मालू है कि अरजुन मुंड़ा जी की क्यादत में शुरूर All Noe का कमिशन ने औरेडि़ी जो पार्लिमेटरी कमिटरी को रिकामेंड किया है कि लधा को छिट्चे शुरूर में दाखिल किया जा सकता है वो लधा जी की तरफ से क्या रिस्पॉंस था? नादेने के क्या कारण उन्होंने बता है? ने कोई कारण नहीं बता है ना उन्होंने तो सिर्फ एक बात कही कि मैंने यूटी देके गलती की लधा को तो हम तो वही चाहते हैं कि जो गलती हुई है वो गलती सुदर जाए हरी विए वी गनाट रम करते हैं प्रत्राइश कि है급? September तबदीली के लिए कुछ आप्शिंज रखा है आप लोगों ने स्टेट और से शीडूल को ले कि अगर गाउंट आ गया कि आपसे बात करके कुछ ऑप्शिंज रखते रखता है तो क्या आप अपने पॉइंट्स को चेंज कर सकते हैं ठीक है पॉइंट्स चेंज करने का मतलब नहीं हम चाहते हैं डेमोक्राटिक इडमोस्फियर मिले हाँ ठीक है उसमें कमी पेशी रह सकती है उस पर बात भी कर सकते हैं हम सरकार के साथ लेकिन जो शुडू से ही चीज़ों को खारिच करना इसका मलब दर्वाजे खिटके हैं सारा बंद करने के बराबर है हम तो जाते हैं कि सरकार बात करे आगया आए वो ह का वी बन नहीं किया हम तो दिली में हालनकी हमारे लोक भी हमसे नाराज हो एकिता सकतर बावूरी है लोग हमसे नाराज थे उसके बावजुद भी हम जो है वह इसका हिस्साने है एपेक्स और केडिये का हालिये दिनों में मीटिंग हुआ लेह में वहाँ पे कौन-कौन से मुद्दूं पे डिसकेशन्स हुआ चुंकि ऑफिशल किसी भी तरह की स्टेटमेंट बाहर नहीं है किसे हम बात को आगे बढ़ाएंगे नहीं मुद्दू के बात वो तो जो भी जब भी इस इस अंचन के बाद और रमजान के बाद जब एपेक्स के एडिये के लोग मिलके बैठेंगे उसके बात ही देखा जाएगा 27 तारी को लेह में भी अंचन खतम हो रहें सुना मौजुका और करगिल में भी 27 तारी को क्या पबलिक से खताब करेंगे दोनों जगाओं बिलकुल बिलकुल लोगों से अड्रेस होगा पबलिक अड्रेस के साथ ये प्रोटेस्ट खतम हो मुझे तो नहीं लगता है अभी होगा उसके बात हमें फिजिकली तमाम जो है अपेक्स केडिये के पूरी पूरी टीम को बेढ़ना पड़ेगा उसके बात कुछ आगे बढ़ सकता है एकेसर केर्गिल के लिए के सुनामाउचु को समर्थन किया तो इस अंचन में भी लहे से कुछ लोगों काने का ताथा है चलिए बहुत है हमारे साथ करगिल के मेंबर और सब कमिटी जो कि गवर्मेंट ने बनाया था सजात करगिल हमारे साथ जॉइन कर चुके थे और स्टेट हूट की डिमान क्यों कर रहे हैं लदाख के लोग और खासकर जो government points रख रहे हैं उसके उपर apex और केडिये क्यों मुदमेन नहीं है वो उन्हें के जरीए हम समझने की कोश्च कर रहे थे और आप तक पहुंचाने की कोश्च कर रहे थे आप देखते रहे कुरिस्ताने उस परपल के updates के लिए और भी updates आप तक पहुंचाते रहेंगे